2023 में हुए पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों के लिए exit poll के मुताबिक Rajasthan और मध्य प्रदेश में कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है। Telangana में कांग्रेस को बढ़त मिल सकती है, जबकि Mizoram में कांग्रेस एमएनएफ के बीच मुख्य मुकाबला हो सकता है। Rajasthan में exit poll के मुताबिक कांग्रेस को बासठ से सौ सीटें मिल सकती हैं, जबकि भाजपा को 100 से 122 सीटें मिलने का अनुमान है। अन्य दलों को 14 से 15 सीटें मिल सकती हैं। मध्य प्रदेश में exit poll के मुताबिक भाजपा को सत्ताईस से 130 सीटें मिल सकती हैं, जबकि कांग्रेस को सैंतालीस से 107 सीटें मिलने का अनुमान है। अन्य को जीरो से दो सीटें मिल सकती हैं। Telangana में exit poll के मुताबिक कांग्रेस को अड़तालीस से चौंसठ सीटें मिल सकती हैं, जबकि बीआरएस को 40 से 45 सीटें मिलने का अनुमान है। भाजपा को 7 से 13 सीटें मिल सकती हैं। Mizoram में exit poll के मुताबिक कांग्रेस को 5 से 9 सीटें मिल सकती हैं, जबकि एमएनएफ को 10 से 14 सीटें मिलने का अनुमान है। भाजपा को 0 से 2 सीटें मिल सकती हैं। exit poll के नतीजे केवल अनुमानों पर आधारित होते हैं और चुनाव परिणाम अंतिम होते हैं। exit poll के मुताबिक Rajasthan और मध्य प्रदेश में भाजपा और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है। Rajasthan में कांग्रेस की सरकार को बड़ा झटका लग सकता है, जबकि मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार का भविष्य अनिश्चित है। Telangana में कांग्रेस को बढ़त मिल सकती है, जबकि Mizoram में कांग्रेस एमएनएफ के बीच मुख्य मुकाबला हो सकता है। exit poll के नतीजों को लेकर राजनीतिक दलों में भी उत्सुकता है। Rajasthan और मध्य प्रदेश में कांटे की टक्कर के नतीजे देश की सियासत पर भी असर डाल सकते हैं।